भारती जंता पार्टी अब ग्राम परिक्रमा यात्रा शुरू करेगी 12 फरवरी से 12 मार्च तक चलने वाले अभ्यान के तहट भाजपाई कारेकर तक किसानों से मुलाकात करेंगी साथ ही इस वीच डबल इंजन सरकार की किसानों को दी जा रही सहूलितों से उन्हें अफगत कराया जाएगा बता दें इस अभ्यान के दोरान किसानों के समस्याएं से भी भाजपाई रूबर होंगे किसान मोर्चा की अगवाई में चलने वाले अभ्यान के तहट आम किसान परिवारों को बताया जाएगा कि मोदे सरकार में किसानों के लिए क्या-क्या योजनाएं चलाई जा रही हैं 12 फरवरी को बीजपी के राष्ट्री अध्यक्ष इस अभ्यान की शिरुवात करेंगे सहारस में समवाद आता सुनहिल साहू ने बीजपी पलादिकारियों से खास बात चीत कर इस अभ्यान का मकसद जाना इस मौके पर बीज़ेपे पदादिकारों ने क्या कुछ कहा जानने के लिए देखें ये खास रिपोर्ट हमारी इसके पीछे मंसा है कि मानने मोदी जी और मानने योगी जी के नितत में किसानों के हितों में जो कार किये गए और आगे क्या क्या किये जा रहे हैं किसानों की समध्ध के लिए जो कल्यालकारी योजिनाय चल रही हैं उनसे अपने किसान और किसान परिवारों से संबन र पर आगल कर लिए तरह कमा जो है चल लए तो आप लोग तो सरकार की योजना है लेकिन विपक्स कहीं निसाना साथ रहा है किसानों को एक तरास्तों दे रहें चोर रासे से निकाल रहें यूरिया की बोरी के रेट तो नहीं प्ला रहें लेकर उसकी वजन कम कर दे रहें अब क्या कहेंगे बताना चाहूंगा किसानों को विकास के रत पर जो आगे बढ़ाने का काम किया है जो आए दो गुनी करने की बात मानी मोदी जी ने वानी योगी जी ने कहा था उसको कहीं न कहीं आज सरकार ने प्रस्तावित किया इसी से ये बहुख़ाय भी पच्छी आज भारती जन्ता पार्टी को हटाने के लिए प्रयास करने पे लगे हैं कि 2024 के चुनाओं में ऐसी सितीनों मगर किसान मोर्चा चाहे महि काम हुए हैं इसी बल्बूते पर तिसी बार दरिल मुझी देश के प्रधान मुझी बनें कान प्रस्ते कमरा प्रसंट प्रमोट्र पाठी के साथ सुनील साहू सहरा समय